सत्ष्री अकाल सार्यानू, जुगनू टाक चैनल ते तो हाड़ा सवागत है। आज गल करदे हां, आकलेंड दी कौमांतरी हस्ती हरनेक सिंग्डी हत्यादी साजेश रचन्डे दोश्च तिन जन्यानू वोई सजा बारे। आकलेंड दे एक कौमांतरी रेडियो मेजबान दी हत्यादी तक्रीबन सफल कोशिश नू अन्जाम देन दे दोशी आकलेंड दे एक बाबे नू इस अपराग लेई सब्तो लम्मी कैदी सजा सुनाई गई है। आजदी सुनवाई दोरान एक जजने लिख्या कि इस बहुत ही अलोकारी मामलेनू वेखद्या पाइचारक सुरख्या बणाई रखण अते मार तार्दी रोक्थाम लेई एक तक्रा सुनेहा देना, दोवे ही जरूरी हान। मेजबान हरनेक सेंगते ते दसंबर दो हजार वी नू देर राद दे रेडियो पर सारंतो बाद वाटल डाउन विखे उन्नादे कार्दे डराइव वेर, ते अनप छाते लोकांदे एक चोंडने हमला कार्दिता सी, जिस कारण उन्नानू चाकुदे चालीतो वाद फट लेके अपनी गड़ी दियां बारियानू जिन्दे ना लाउन्दा ते उस दी गड़ी दे शीशे पान रहे हमलावरा वलाण, हुआन्दा ते आन खिचनली लगातार हारना वजाउन्दा ता डूंगियां सट्टा वजणनाल सरीर दा सारा खून वग जान कारण उसने मर जा लेके ओ रेडियो मेज बानू कई साला तो रन्नान दा सी। जजने केहा के उसने जानी नुकसान पुचाउन दी व्योंत बंदी किती अते अपना टीचा सर करन वाले गुंडियां दी परती करन ले होर ना ते अपने असर रसूक दी वर्तों किती। जाजने केहा के मुल्जमनू वद तो वद सजाना मिलन दा इको एक कारण एसी की सतंबर अते अक्तूबर दोरान चले मुकदमे दी लम्मी उडीक दोरान इलेक्टरानिक निगरानी विच जमानत ते बिताए गए समिले ओ छे महीने दी छोटदा हकदार सी। वूलफोर ने ह अमला करन पिछे लुकी प्रेरना बारे केहा, इस विच तार्मक कटरता दे सारे लच्छन मौझूधान। इस तरह दी मारतार उस समे कीती जान दी है जदो किसे पले काम नू अग्गे वदाणा होवे। अजेहे परसंगा विच सजा सुनाण लई एक वक्री पाउंच दी लोड हुन्दी है। पाईचारेनू होर मारतार तो बचाउन ते जोर दित्ता जाना चाहिदा है अते दूज्यानू अजेहिया कारवाया करन तो बाज आउन दा सखत सुनेहा देना वी ज़रूरी है। आउन देहान जदो कि उस दी नुक्ताची नी करन वारे सिख्वदेरे कट्टर पंथी जा रूरी वादी ख्याला दे तारनीहान। ओ पावे आजदी सुनवाई विच शामल नहीं होया पर एक पीड़ दे नजरिये तो लिख्या उस दा ब्यान वकीला ने उच्छी आवाज विच पढ़के सुनाया। उसने लिख्या कि हमले दे नतीजे वज्जों उसनों अपने सिर अते ताल दे उपरले हिससे ते 355 वाद टांके लगवाउने पई अते कई सर्जरियां करवाउन डी लोड पई। ओ तिन साल बाद अजेवी सरीरक सट्टां तो ठीक हो रहा है पर मनोविज्ञानक सट्टां उस दे परिवार ते अजेवी हावी हान। हर नेक सिंग ने दस्या है कि हर रोज जदो सुरज डुगडा है ता मेरा परिवार सहें जानदा है, मेरी पतनी अते बच्चा आपने परछावे तो भी त्रेंदे हान मते कोई हमलावर इस दे पिछे ही ना लुक्या होवे, ज़ा साड़े ते हमला करन ले साड़े कार्दी निग्रानी ही ना कर रहा होवे, असी कदे एक बेपरवा, सही जते हस्ता खेड़दा परिवार हुन्दे सावकार हुन एक अजेहा परिवार बाण गए हां जो मेरी सुरख्या बारे लगातार डर्दे महौल विच जी रहा है, पर ओ अपने परिवार नु निर्पव रहन ल तुसा मैंनू चोप कराऊन दी कोशिश कीती, तुसी उना सार्यानू एक रूह कमबाव सुनेहा देना चाउन दे सी जो तोहाडे गैर प्रवायती तार्मक ख्यालानाल रजामन नहीं हुन्देहान, पर तुसी काम्याब नहीं होए, मैं अपने ख्याला अते मनोतांदा इज हार करना जारी रखांगा जेवे कि मैं हमेशा करदा रहा हां। उना केहा कि तुसी अपने वर्गे नजरीये अते विचारा वाले लोकानू बस एक ही रूह कमबाव सुनेहा देन विच काम्याब रहे हो कि कारवायां दे नतीजे निकल दे हुन्देहान अते निउजीलेंड वर्गे देश विच जेकर तुसी राब देना ते गलत ताम करोंगे ता कानून तो हाडे अगे चुकेगा नहीं। एक दे हुए सजादर 14 साल दे वद तो वद संभावी बिंदू तो शुरू करन दी लोड है। जे अपनी किसम दे सब तो गंबीर मामलिया विच्चो नहीं है ता होर की है। उसने पुछेया किसे नू मारन लेई इस तो वदिया होर केहडे टांग तरीके बारे सोचया विच सुक प्रीट सिंग, जिसनू मुकद मे विच कतल दी कोशिश दे तथांतो बाद हमलावरां दी मदद करन दा दोशी पाया गया सी, अते सरव जीत सिद्धू, जिसने मुकद मा शुरू होन तो कुछ देन पहला ही कतल दी कोशिश विच शामल होना कबूल कार ले आ सी, वि मुझूद सान, 27 सालांदा सिद्धू, जो कथि तोर्ते डराइव विचले चाकु बाजा विचो इकसी, बारे उस्ते वकी लेंडरियू स्पीड ने दस्या की मुक दोशी वल्लों उसनू दिमागी तोर्ते वा स्विच कर ले आ गया सी, उस वल्लों अपना कसूर मन लें तो बाद पाई गई दयादी अरजी नू 93 रख दे होए उसनू साधे 9 साल दी सजा सुनाई गई। सुक प्रीत सिंग जिसने हमले तो बाद दो चाकु बाजा नू नहावन तोन, साफ कपड़े पवावन अते उना दी गड़ी नू लुकावन विच असफल मदद कीती नू 6 महीने कार विच नजरबंद रहन दी सजा सुनाई गई। बचापाख दे वकील केटी होगन ने दस्या की इस गल्दा कोई सबूत मौजूद नहीं सी कि 44 सालां दे इस शकस नू हमले बारे अगाउं कोई पता सी। आज दी लम्वी सुनवाई एक होर चाकु बाज जस्पाल सिंग नू सजा सुनाई जानतों डेड साल बाद होई जिसने कतल दी साजश विच अपनी शमूलियत सब्तों पहला कबूल कीती सी। उसने बाद विच मुकदमे विच गवाही वी दित्ती। कतल दी कोशिश विच शामल रहे दो होर नानू अजेवी अगले साल दे शुरू विच होनवाली सजादा इंपजार है जोबन प्रीत सिंग जिसनू उसे जिवरी वल्लो हमले विच चाकू मारंदा दोशी पाया ग्या सी अते हरदीप सिंग संदू जिसनी रेडियो में इस बांदा कार तक पिछा कार रहे हमलावरां दी मदद तरन अते साथ देन दा इलज नहीं सानते जस्टिस वूलफोर्ड ने अपनी सहमती दे दिती सी चैनल सस्क्राइब जरूर करूजी कानवाद